डायबिटीज की बीमारी एक साइलेंट किलर है जो धीरे धीरे शरीर को खराब करती है। इससे बचने के लिए इसके कुछ Early Symptoms को जानना बेहद जरूरी है और समय पर इसका इलाज भी बहुत जरूरी है। हमारा शरीर सुबह सुबह ऐसे कई चेतावनी वाले संकेत देता है जो ब्लड शुगर से जुड़े होते हैं, इसलिए आपको इन्हें भूल कर भी इग्नोर बिल्कुल नहीं करना चाहिए। Hello everyone, welcome to health secret Gyan. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको डायबिटीज के कुछ लक्षण के बारे में बताऊंगी और साथ ही डायबिटीज से बचाव के कुछ उपाय भी बताऊंगी, तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। भारत में कुछ सालों में डायबिटीज के मरीजों की संख्या बहुत ज्यादा हो गई है। डायबिटीज की बीमारी एक तरह का मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होता है जिसमें शरीर या तो पर्याप्त इंसुलिन का उत्पादन नहीं कर पाता है या फिर उसे इसका ठीक से उपयोग करने में दिक्कत होती है, जिसके चलते शरीर में इंसुलिन की कमी से शुगर का स्तर बढ़ने लगता है, जो किडनी, स्किन, हार्ट, आंखों और ओवरऑल पूरी हेल्थ को प्रभावित करता है। डायबिटीज किसी भी उम्र में हो सकती है, लेकिन बच्चे और यंग टाइप वन डायबिटीज से अधिक प्रभावित होते हैं, जबकि टाइप टू डायबिटीज चालीस वर्ष की आयु के बाद वयस्कों में अधिक होती है। ये बीमारी किडनी और हार्ट की बीमारियों का भी एक बड़ा रिस्क फैक्टर होता है। तो आइए जानते हैं इसके कुछ Early Symptoms के बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही पास की घंटी को भी जरूर दबा दें, जिससे कि हमारे आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए जानते हैं इसके कुछ Early Symptoms के बारे में। नंबर वन है बार-बार पेशाब आना। दरअसल डायबिटीज होने पर ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा काफी अधिक हो जाती है और इस वजह से किडनी इसे पेशाब की मदद से बार-बार फ्लश करने लगती है। ऐसा करने पर अक्सर लोगों को रात के वक्त पाँच से छह बार पेशाब के लिए उठना पड़ता है। यह लक्षण बताता है कि आपके ब्लड में ग्लूकोज लेवल कंट्रोल में नहीं है। नेक्स्ट लक्षण होता है इसका बार-बार मुंह सूखना। अगर आपको रात के वक्त ड्राई माउथ की समस्या हो रही है, अत्यधिक प्यास लगती है, डिहाइड्रेशन महसूस होता है और पानी पीने के लिए आप बार-बार रात के वक्त उठते हैं, तो यह भी डायबिटीज का लक्षण हो सकता है। इसका नेक्स्ट सिम्टम है पैर में दर्द या सुन्न महसूस होना। अगर रात के वक्त आपके पैरों में दर्द होता है या फिर हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं तो इसे सामान्य बात समझकर नजरअंदाज करना खतरनाक हो सकता है। यह लक्षण ब्लड शुगर लेवल अनियंत्रित होने पर ही दिखता है। नेक्स्ट सिम्टम होता है इसका धुंधला दिखाई देना। अचानक से आपको धुंधला दिखाई देने लगता है, यानी आपको क्लियर नहीं दिखता है, तो इसकी वजह भी ब्लड शुगर का हाई लेवल हो सकता है। नेक्स्ट सिम्टम होता है स्किन। हमारी स्किन में भी डायबिटीज के थोड़े बहुत लक्षण दिखने को मिल जाते हैं। डायबिटीज के मरीज को बार-बार पेशाब करने की जरूरत महसूस होती है और इस वजह से शरीर में डिहाइड्रेशन हो जाता है। ऐसा होने के कारण आपको स्किन पर खुजली और ड्राइनेस महसूस हो सकती है। ऐसा अक्सर टाइप टू डायबिटीज का संकेत हो सकता है। अगर आपको स्किन में फंगल इन्फेक्शन भी देखने को मिलता है तो तुरंत अपना ब्लड शुगर और डायबिटीज का टेस्ट कराएं। तो ये कुछ Early Symptoms थे डायबिटीज के। तो आइए अब जानते हैं कि आखिर कैसे आप डायबिटीज से बचाव कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपको ये वीडियो कैसी लग रही है उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। डायबिटीज से बचाव के लिए हमें अपने खान-पान के तरीकों को बदलना बेहद जरूरी है। खान-पान में हमें कई प्रकार की चीजों को शामिल करना चाहिए, जैसे ग्रीन टी, करेला, जामुन, तुलसी, अंजीर के पत्ते, मेथी दाना, दालचीनी का पाउडर आदि। शुगर से बचने के लिए हमें व्यायाम करना भी बहुत ही आवश्यक होता है। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताऊंगी जो डायबिटीज पेशेंट के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होते हैं। नंबर वन है नीम। नीम बहुत ही गुणकारी औषधि होती है। इसकी पत्तियां और छाल दोनों ही औषधि की गुणों से भरपूर होते हैं। नीम की पत्तियों को पीस कर उसका जूस बनाकर पीना चाहिए या फिर दो से तीन पत्ती सुबह शाम खानी चाहिए। इससे आपको काफी फायदा मिलेगा। नेक्स्ट है ग्रीन टी। ग्रीन टी भी शुगर के पेशेंट के लिए काफी फायदेमंद साबित होती है। जिन व्यक्तियों को चाय पीने की आदत होती है तो उन्हें ग्रीन टी पीना जरूर शुरू करना चाहिए। इससे उनका कोलेस्ट्रॉल भी घटेगा और ग्रीन टी में चीनी या शहद का उपयोग नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट है करेला। करेला खाने में कड़वा होता है, लेकिन इसके फायदे बहुत ही अनमोल होते हैं। ज्यादातर लोग इसे खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, परंतु यह बहुत ही गुणकारी होता है। हमारे शरीर में बनने वाले ग्लूकोज की अतिरिक्त मात्रा को कम करने में करेला काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। सुबह खाली पेट करेले के जूस का सेवन करना काफी फायदेमंद होता है। नेक्स्ट है जामुन। जामुन के बीज को सुखाकर उसका पाउडर बनाकर खाने से डायबिटीज को काफी कंट्रोल किया जा सकता है। इसी के साथ साथ जामुन का जूस बनाकर पीने से भी डायबिटीज को नियंत्रित किया जा सकता है। नेक्स्ट है तुलसी। तुलसी का पौधा पूजा पाठ के साथ साथ औषधि के रूप में भी उपयोग किया जाता है। तुलसी की पत्तियों को चाय में डालकर पीने से खांसी में आराम मिलता है। तुलसी की पत्तियों को सुबह खाने से डायबिटीज को नियंत्रित करने में भी मदद मिलती है, तो इसलिए आप तुलसी का भी सेवन कर सकते हैं। नेक्स्ट है मेथी। वैसे तो मेथी खाना बनाने के सूखे मसालों के काम में आती, लेकिन डायबिटीज के इलाज में भी मेथी का काफी उपयोग होता है। डायबिटीज को नियंत्रित करने के लिए मेथी को रात में पानी में भिगो दीजिए और सुबह इसका पानी छानकर प्रयोग करिए, इससे आपको काफी लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, ये तो बात हो गई कि आपको डायबिटीज में क्या खाना चाहिए, तो आइए अब जानते हैं कि आखिर डायबिटीज पेशेंट को क्या-क्या चीजें नहीं खानी चाहिए, उन्हें किन चीजों से परहेज करना चाहिए। नंबर वन है व्हाइट ब्रेड। व्हाइट ब्रेड या व्हाइट पास्ता में रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, जो हमारे ब्लड में पहुंचकर शुगर लेवल को बढ़ा देता है। नेक्स्ट है व्हाइट राइस या फिर चावल। चावल में फाइबर की मात्रा कम होती है, इसी के साथ इसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत होता है, जिसके कारण यह आसानी से पच जाता है और ग्लूकोज की मात्रा उत्पन्न करता है। यह ब्लड शुगर लेवल को भी बढ़ा सकता है, तो इसलिए आपको चावल कम से कम ही खाने चाहिए। नेक्स्ट है आलू। आलू से बने भोजन में ग्लाइसेमिक इंडेक्स की मात्रा बहुत ज्यादा होती है, जो शुगर लेवल को बढ़ा देती है, तो इसलिए आपको कम से कम आलू का सेवन करना चाहिए। नेक्स्ट है फ्रूट जूस। फ्रूट जूस में भी शुगर होता है जो ब्लड शुगर को बढ़ाता है। अगर आपका शुगर लेवल कम रहता है तो ऐसी कंडीशन में फ्रूट जूस आपके लिए फायदेमंद हो सकता है, लेकिन अगर आपका शुगर लेवल ज्यादा है तो ऐसी कंडीशन में आपको फ्रूट जूस अवॉइड करना चाहिए। नेक्स्ट है रेड मीट। रेड मीट में अनहेल्दी सैचुरेटेड फैट होता है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए काफी हानिकारक होता है, तो इसलिए डायबिटीज पेशेंट को रेड मीट का भी उपयोग नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही दूध। डायबिटीज पेशेंट को दूध का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि दूध में भी शुगर मौजूद होती है जो आपके शरीर में शुगर की मात्रा को बढ़ा देता है। साथ ही सॉफ्ट ड्रिंक भी आपके लिए काफी घातक हो सकता है। नेक्स्ट है शुगर फ्री के क्यूब। लोग मानते हैं कि आर्टिफिशियल स्वीटनर शुगर पेशेंट के लिए काफी ठीक है, लेकिन यह आर्टिफिशियल शुगर आपके शरीर के लिए काफी घातक हो सकता है। एंड लास्ट है जंक फूड। डायबिटीज पेशेंट को जंक फूड हमेशा अवॉइड ही करना चाहिए। ये जंक फूड आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाते हैं, साथ ही शरीर में शुगर लेवल को भी इंक्रीज कर देते हैं, तो इसलिए आपको जंक फूड का सेवन करने से बचना चाहिए। I hope ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रही होगी। तो दोस्तों, ऐसी ही हेल्थ रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इसे अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। और साथ ही आपको ये वीडियो कैसी लगी इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो हेल्दी रहिए, फिट रहिए। Thanks for watching.